जय माता दी दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका आपके अपने YouTube channel Gyan Sarita रोचक जानकारी में बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको गणेश चतुर्थी के बारे में बताने जा रहे हैं कि गणेश चतुर्थी की पूजा विधि क्या है और गणेश चतुर्थी की कथा किस प्रकार से है। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारी नई वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करना ना भूलें। गणेश चतुर्थी का दिन भगवान शिव और देवी पार्वती के पुत्र भगवान गणेश जी के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। इस त्यौहार की अवधि, स्थान और परंपरा के आधार पर एक दिन से ग्यारह दिनों तक भिन्न होती है। लोग भगवान गणेश की मूर्तियों को अपने घर में लाते हैं और पूजा करते हैं। भगवान गणेश ज्ञान, समृद्धि और अच्छे भाग्य का प्रतीक हैं। गणेश चतुर्थी हिंदू महीने के भादों के शुक्ल चतुर्थी पर मनाया जाता है। यह समूचे भारत भर में एक महान भक्ति के साथ मनाया जाता है। गणेश चतुर्थी का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि गणेश चतुर्थी की पूजा किस प्रकार से की जानी चाहिए। गणेश चतुर्थी की पूजा के प्रारंभ में आपको हथेली में जल, अक्षत और पुष्प लेकर स्वास्तिक बनाकर गणेश भगवान और अन्य देवताओं को याद करना होगा। उसके बाद पुष्प और अक्षत को चौकी पर समर्पित करना होगा। इसके बाद एक सुपारी में मौली यानी कि कलावा लपेटकर चौकी पर स्थापित करें। इसके बाद गणेश भगवान का आवाहन करें और कलश की स्थापना करें। ध्यान रहे कि कलश उत्तर पूर्व दिशा अथवा चौकी की बाईं ओर स्थापित किया जाना चाहिए। उसके बाद ज्योत प्रज्वलित करें। उसके बाद पंचोपचार के अनुसार गणेश पूजा शुरू करें। इसकी विधि है कि सबसे पहले आवाहन प्रक्रिया करें। इसके बाद स्थान ग्रहण करें। हथेली में जल लेकर मंत्र पढ़ते हुए गणेश भगवान के चरणों में अर्पित करें। चंद्रमा को मंत्र पढ़ते हुए तीन बार जल चढ़ाएं। पान के पत्ते के द्वारा पानी लेकर छींटे मारें। सिले सिलाए वस्त्र और कलावा चढ़ाएं। माला, पगड़ी, जनेऊ, हार आदि भगवान गणेश को अर्पण करें। फूल, धूप, दीप, पान के पत्ते और फल, मिठाई, मेवे आदि अर्पित करें। भगवान गणेश की मूर्ति या चित्र को मोदक या लड्डू का भोग लगाएं। इसके बाद ओम सिद्ध बुद्धि महागणपति नमः मंत्र का जाप करें। शाम के समय व्रत पूजा करने के पहले आपको संकष्टी व्रत कथा का पाठ करना होगा। संकष्टी व्रत कथा का पाठ शुभ मुहूर्त में करना शुभ माना जाता है।
तो फ्रेंड्स, चलिए अब कथा जान लेते हैं। कथा के अनुसार एक बार भगवान शंकर और माता पार्वती नर्मदा नदी के निकट बैठे थे। वहां देवी पार्वती ने भगवान भोलेनाथ से समय व्यतीत करने के लिए चौपड़ खेलने के लिए कहा। भगवान शंकर चौपड़ खेलने के लिए तो तैयार हो गए, लेकिन इस खेल में हार जीत का फैसला कौन करेगा, इसका प्रश्न उठा। इसके जवाब में भगवान भोलेनाथ ने कुछ तिनके एकत्रित कर उसका पुतला बनाया और पुतले की प्राण प्रतिष्ठा की और पुतले से कहा कि बेटा, हम चौपड़ खेलना चाहते हैं, परंतु तुम्हारी हा, हमारी हार जीत का फैसला करने वाला कोई नहीं है, इसलिए तुम बताना कि हम में से कौन हारा और कौन जीता। यह कहने के बाद चौपड़ का खेल शुरू हो गया। खेल तीन बार खेला गया और संयोग से तीनों बार पार्वती जी जीत गईं। खेल के समाप्त होने पर बालक से हार जीत का फैसला करने के लिए कहा गया तो बालक ने महादेव की विजय को बताया। यह सुनकर माता पार्वती क्रोधित हो गई और उन्होंने क्रोध में आकर बालक को लंगड़ा होने और कीचड़ में पड़े रहने का श्राप दे दिया। बालक ने माता से माफ़ी मांगी और कहा कि मुझसे अज्ञानतावश ऐसा हुआ, मैंने किसी द्वेष में ऐसा नहीं किया। बालक के क्षमा मांगने पर माता ने कहा कि यहाँ गणेश पूजन के लिए नाग कन्याएं आएंगी, उनके कहे अनुसार तुम गणेश व्रत करो, ऐसा करने से तुम मुझे प्राप्त करोगे। ये कहकर माता भगवान शिव के साथ कैलाश पर्वत पर चली गई। ठीक एक वर्ष के बाद उस स्थान पर नाग कन्याएं आईं। नाग कन्याओं से श्री गणेश के व्रत की विधि मालूम करने पर उस बालक ने 21 दिन लगातार गणेश जी का व्रत किया। उसकी श्रद्धा देखकर गणेश जी प्रसन्न हो गए और श्री गणेश ने बालक को मनोवांछित फल मांगने के लिए कहा। बालक ने कहा कि हे विनायक, मुझ में इतनी शक्ति दीजिए कि मैं अपने पैरों से चलकर अपने माता-पिता के साथ कैलाश पर्वत पर पहुंच सकूं और वो ये देखकर प्रसन्न हो जाएं। ये व्रत विधि भगवान शंकर ने माता पार्वती को बताई। यह सुन माता पार्वती ने मन में भी अपने पुत्र कार्तिकेय से मिलने की इच्छा जागृत हुई। माता ने भी 21 दिन तक श्री गणेश व्रत किया और दूर्वा, पुष्प और लड्डुओं से श्री गणेश जी का पूजन किया। व्रत के 21वें दिन कार्तिकेय स्वयं माता पार्वती जी से मिलने आ गए। उस दिन से श्री गणेश चतुर्थी का व्रत मनोकामना पूर्ति करने वालों वाला व्रत माना जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी गणेश चतुर्थी की पूजा विधि और कथा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी।